नमस्कार दोस्तों, मैं स्मित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT education में। दोस्तों, IAS इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, जो हर एक परीक्षार्थी, हर एक विद्यार्थी का एक सपना होता है कि ये टॉप लेवल का, जिस शिक्षा के दम पर जो टॉप लेवल की पोस्ट पाई जा सकती है जिस एग्जाम के थ्रू, वो है IAS. करोड़ों एस्पिरेंट का सपना होता है, करोड़ों लोगों की ख्वाहिश होती है, कुछ एक हजार लोगों की ख्वाहिश पूरी हो पाती है, बाकी लोग जो है ख्वाहिश या तो अपने बच्चों पर टाल देते हैं या फिर वो सपना लेकर के ही आगे जीते हैं, अपने आप को एडजस्ट करते हैं। लेकिन क्या हो जब ये बात पता चले कि वो जो कुछ हजार का सिलेक्शन हुआ था उनमें से कुछ एक पर्सन ऐसे थे जो फर्जीवाड़े तरीके से एडमिशन लिए थे। ऐसे ही एक मामला देखने को मिला pooja khedkar का। ये IAS हैं और अभी ये लगातार विवादों में है पिछले कई दिनों से। विवादों में ये दूसरे कारण थी और उसके बाद जब इनके पीछे का पूरा पूरा चिट्ठा खोला गया तो पता चला ये फर्जी तरीके से कहीं ये IAS तो नहीं बनी थी। बहुत सारे ऐसे सबूत, बहुत सारे ऐसे प्रूफ मिले हैं। आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा भी, तो पूरी वीडियो को एंड तक देखेगा। इस IAS Pooja Khedkar के बारे में पूरा जानकारी आपको मिलेगी और साथ ही साथ में किस प्रकार से इन्होंने फर्जीवाड़ा करके एडमिशन लिया इसको भी हम लोग जानेंगे। तो देखिए, शुरुआत करते हैं IAS Pooja Khedkar के कैरियर से। ये अभी 2022 के बैच से यूपीएससी क्लियर करके ये 841 रैंक ला करके IAS बनी। सबसे बड़ा संशय वाली बात तो यही आ गई कि 841 रैंक इनकी थी, फिर भी ये IAS बनी। 2022 की परीक्षा पास करके IAS बनी थी। 2023 में इनका मतलब कि पोस्टिंग हुआ था। ये महाराष्ट्र के अहमदनगर के रहने वाली हैं और पुणे में इनकी पोस्टिंग हुई थी। इंटरेस्टिंग बात यह है कि 841 रैंक पाने के बावजूद इनकी पोस्टिंग जो है IAS रैंक पर होती है और कारण इसके पीछे यह है कि इन्होंने दो प्रकार से आरक्षण का फायदा उठाया था। एक तो ये अपने आप को ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लास में ये non creamy layer, non creamy layer में अपने आप को रजिस्टर की थी, ये बता करके इन्होंने जमा किया था डॉक्यूमेंट्स। दूसरा, इन्होंने अपने आप को दृष्टिबाधित करके, दृष्टिबाधित आप जानते होंगे जो लोग देखने में असमर्थ होते हैं, कम उनको दिखाई देता है, तो उनके लिए भी एक आरक्षण मिलता है और काफी अच्छा खासा छूट मिलता है। तो इन्होंने भी अपने आप को दृष्टिबाधित की कैटेगरी में दे करके उसके बाद ये पोस्टिंग हासिल करी। तो दो आरक्षण जब लग गए तो इनको अच्छा खासा आरक्षण मिला, इस वजह से 841 रैंक होने के बावजूद ये IAS अधिकारी बनी थी। वैसे अमूमन देखा जाए तो ओबीसी में अगर बात करें तो ओबीसी में 400-450 के आसपास रैंक जिसकी रहती है वहीं तक बन पाते हैं, IAS की पोस्ट मिल पाती है। इसके अलावा जनरल में बात करें तो 90, 100, 150 तक कभी-कभी चले जाते हैं, कभी-कभी 50-60 पर ही रह जाते हैं। तो इस रैंक पर IAS मिलता है। तो यहाँ पर इनको IAS की रैंक मिली। फिर इनकी पोस्टिंग होती है पुणे में।
लेकिन पोस्टिंग से पहले थोड़ा सा इनका बैकग्राउंड जान लो, क्योंकि पोस्टिंग होने से पहले ये जाने वाली थी अपना पद ज्वाइन करने, उससे पहले ही ये विवादों में आ गई, उससे पहले ही ये वहां पर लड़ाई लड़ ली, वहां के जो लोग हैं उनसे इनका विवाद हो गया। क्यों हुआ, उसके पीछे कारण है इनके पिताजी। देखिए, इनके पिताजी जो हैं ये खुद एक प्रशासनिक अधिकारी रह चुके हैं, रिटायर हो चुके हैं। रिटायर होने के बाद इन्होंने अपना राजनीति में कदम रखा, लोकसभा का चुनाव लड़े 2024 में, लेकिन ये वो हार गए। इनके पास संपत्ति है 40 करोड़ रुपए की। अब आप सोचिए, 40 करोड़ रुपए की संपत्ति इनके पिताजी के नाम है और वो लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं, पूर्व प्रशासनिक अधिकारी रह चुके हैं। इनके पिताजी जब प्रशासनिक अधिकारी थे तो महाराष्ट्र में प्रदूषण विभाग के आयुक्त थे। महाराष्ट्र के प्रदूषण को इन्होंने प्रॉपर्टी में बदल लिया। 40 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी ये इकट्ठा कर लिए थे। इनकी माँ जो है मनोरमा खेड़कर, ये सरपंच हैं। इनके भी अभी खूब वीडियो और फुटेजेस वायरल हो रही हैं कि बंदूक लेकर के ये हड़का रहे हैं किसानों को। इनके अच्छे खासी खेती भी है इनके यहाँ होती है। इसके अलावा इनके जो नाना थे pooja khedkar के, वो IAS अधिकारी थे। इनके नाना पूर्व IAS अधिकारी थे, तो काफी रसूखदार फैमिली है। अब इनके भी नाम, pooja khedkar के भी नाम करोड़ों की संपत्तियां हैं। इनके नाम अगर बात करें, 17 से 22 करोड़ की प्रॉपर्टी की मालकिन ये खुद हैं, pooja khedkar. अभी मैं आपको पूरा डिटेल बता रहा हूं, अभी आप पूरा डिटेल जानते जाइए, उसके बाद मैं कारण बताऊंगा और पूरा एक्सपोज करूंगा इनको कि कहां कहां पर इन्होंने गलत तरीके से फायदा उठाया है। 17 से 22 करोड़ की प्रॉपर्टी इनके नाम है, इनके नाम 7 से 8 प्रॉपर्टीज हैं। 2023 में ज्वाइनिंग से पहले ही ये सरकार को अपनी अचल संपत्ति का ब्यौरा दी थी। उसमें इन्होंने बताया कि 2015 में पुणे के दो प्लाट इसमें खरीदे गए थे। ऐसे ऐसे करके लगभग 7-8 प्लाट इनके पास हैं, प्रॉपर्टीज हैं और टोटल वेल्थ इनकी 17 से 22 करोड़ रुपए की है पूजा के नाम। ये जब ज्वाइनिंग करने जा रही थी तो ज्वाइनिंग करने जाते समय ये ऑडी से जा रही थी। देखो, जब IAS की नियुक्ति होती है ना, तो शुरुआत में उनको ट्रेनी के रूप में, प्रशिक्षु के रूप में नियुक्त किया जाता है, तो उतना ज्यादा सैलरी, उतना ज्यादा डिम डाम ये सब नहीं मिलता है। तब इनको भी जब पोस्टिंग मिली पुणे में, ये जब जाने वाली थी अपनी पोस्ट को ग्रहण करने के लिए, पद ग्रहण करने के लिए, तो ये उस टाइम पर ही ये वीवीआईपी नंबर से ऑडी कार से गई। इसके अलावा ये नीली बत्ती का उपयोग करके गई। तो दो चीजें हुई। इसके पहले ये डिमांड कर रही थी और डिमांड के दौरान इनकी झड़प भी हो गई थी। ये वीआईपी नंबर चाह रही थी और ऑडी कार के कार के ऊपर अपनी नीली बत्ती चाह रही थी, जबकि ये बताया गया कि IAS ट्रेनी को अभी ये सब चीजें नहीं दी जाती हैं शुरुआती तौर पर, वो एक प्रशिक्षु प्रशिक्षु के रूप में होता है। इतना ही नहीं, जब ये वहां पहुंची तो इनसे जो सीनियर अधिकारी का जो केबिन था, क्योंकि इन्होंने डिमांड करी थी कि हमारे लिए एक एक नौकर वहां पर होना चाहिए अवेलेबल और एक केबिन वहां पर होना चाहिए, एक ऑफिस बाकायदे, ये सब होना चाहिए, इस सब की पहले डिटेल हमें दो तब मैं आऊंगी। ये पहले ये बात करके तब निकली थी। और इन सब की व्यवस्था की डिमांड ये पहले कर चुकी थी कि नीली बत्ती होगी और बाकी चीजें होंगी, वीआईपी नंबर होगा इनका, इनको मिलना चाहिए। लेकिन जब ये वहां पर पहुंचती हैं जहां पर इनको पोस्ट ग्रहण करनी थी, पदभार ग्रहण करना था, तो वहां देखती हैं इनके लिए कोई ऐसा कमरा, कोई रूम ऐसा अलॉट नहीं था। तो वहां पर ये क्या करती हैं कि जो सीनियर इनके रहते हैं जो सीनियर प्रशासनिक अधिकारी थी उनके सामान वगैरह को ये हटा करके उनका वो जो केबिन है उसको कब्जा कर लेती है, वहां पर बैठ जाती हैं। इसके अलावा ये आवास वगैरह, कार वगैरह की ये डिमांड कर रही थी उसी टाइम पर, मतलब ज्वाइनिंग होते ही। क्यों? इनका कहना ये था कि हमें बाकी ट्रेनी प्रशिक्षुओं की तरह मत समझो, हम जो है रसूखदार वाले हैं, इनके जैसे I S Y S तो हमारे यहाँ रोज आते जाते हैं, इनका ये कहना था। तमाम विवादों के बाद जो पुणे के कलेक्टर हैं सुहास दिवसे, इन्होंने मुख्य अपर सचिव को पत्र लिखा और इनके द्वारा किए गए बुरे बर्ताव की इन्होंने यहाँ पर शिकायत करी। इसमें इन्होंने कहा कि ये स्टाफ के साथ आक्रामक बर्ताव करती हैं, जूनियर स्टाफ के साथ। इसके अलावा एडिशनल कलेक्टर अजय मोरे का चैम्बर गैर कानूनी तरीके से ये कब्जा कर लिए हैं। कलेक्टर के पत्र के बाद पूजा का वासिम में तबादला कर दिया गया, इनको वासिम में भेज दिया गया, वो भी एक जगह है महाराष्ट्र में ही, पुणे से चली गई वासिम में। तो ये जो हैं pooja khedkar, ये तो इनकी ये लग्जरियस लाइफ स्टाइल आपने देखी कि ज्वाइनिंग से पहले ये ऑडी कार से जा रहे हैं, वीवीआईपी नंबर है, ऊपर नीली बत्ती है, सब कुछ। और वहां पर जाने से पहले ही जो वहां के पूर्व अधिकारी हैं, जो इनके सीनियर अधिकारी हैं, यहाँ तक इनका रसूख है कि उनके सीनियर अधिकारी को ये हटाकर उनके केबिन, केबिन को कब्जा कर लेती हैं, आवास की डिमांड करती हैं, अतिरिक्त कर्मचारी की डिमांड करती हैं। और तो और इनके पिताजी इनके, इनके साथ गए थे, वो वहाँ के कर्मचारियों से बुरे तरीके से व्यवहार किए। तो ये तो इनकी ज्वाइनिंग के टाइम का ये रहा। जब इनकी शिकायत की गई और मामला जब बढ़ना शुरू हुआ, ट्विटर वगैरह पर बहुत सारी चीजें चलनी शुरू हुई, तब फिर इनको ट्रांसफर कर दिया गया वासिम में। अब जब वासिम में ट्रांसफर किया गया तो धीरे-धीरे चीजें खुलना शुरू हुई, क्योंकि विवाद में ये आ चुकी थी, तो लोगों ने इनके बारे में बताना शुरू किया। फिर जब बताना शुरू किया और आसपास खंगालना शुरू किया, भाई कहीं से तो पढ़ी होंगी, कहीं के किसी के साथ तो होंगी, धीरे-धीरे भेद खुलना शुरू हुआ तो पता लगा कि इनकी 821 रैंक आई थी। 821 रैंक, कहीं कहीं पर 841 मिलता है, तो इसके लिए आ, मतलब वो मत समझिएगा। तो यहाँ पर 821 रैंक अनअकैडमी ने इनका एक मॉक इंटरव्यू लिया था। देखो क्या होता है ना कि बहुत सारे जो एस्पिरेंट होते हैं वो मॉक इंटरव्यू देते हैं, जैसे आप मॉक टेस्ट वगैरह लगाते होगे वैसे मॉक इंटरव्यूज दिए जाते हैं IAS के लिए। जब मॉक इंटरव्यूज दिए जाते हैं तो उस टाइम पर जो कंपनियां रहती हैं, जो कोचिंग संस्थान रहते हैं, वो क्या करते हैं, उनको रिकॉर्ड करके रखे रहते हैं अपने पास। अगर जब उस स्टूडेंट का जब रैंक आ जाता है, जब वो क्वालिफाई हो जाता है और IAS या आईपीएस या जो भी पोस्ट पा जाता है, तब उसके मॉक इंटरव्यू को लोग यूट्यूब पर या अपने अपने प्लेटफॉर्म पर अपलोड करते हैं। आपने देखा भी होगा दृष्टि IAS, अनअकैडमी और बहुत सारे संस्थानों के ऐसे मॉक इंटरव्यूज के वीडियोज आते हैं, उसमें लिखा रहता है रैंक इतना। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये IAS बनने के बाद यहाँ मॉक इंटरव्यू दी हैं, ये पहले इंटरव्यू दी रहती हैं, लेकिन वो स्टोर करके रखे रहते हैं। जब रिजल्ट आ जाता है, जब चर्चे में आते हैं, तब ये अपलोड करते हैं, तब लोग आकर के देखते हैं इनका मॉक इंटरव्यू। ठीक है, तो ऐसे ही इनका भी अनअकैडमी ने किया था और उसमें इन्होंने अपने आप को बताया था कि ये मेडिकल बैकग्राउंड से हैं, मेडिकल की पढ़ाई कर रही थी, वहां से आई, और भी बहुत सारी चीजें बताई। इन्होंने ओबीसी कैटेगरी के बारे में भी बताया कि ओबीसी में नॉन क्रीमी लेयर में है।
अब बात करते हैं ये नॉन क्रीमी लेयर और क्रीमी लेयर क्या है, क्योंकि इसमें ही अब इनका खुलासा होना शुरू हुआ। दो चीजें मैंने आपको बताई, दो तरीके से ये पकड़ी गई इनका फर्जीवाड़ा। एक तो ये ओबीसी कैटेगरी का, ये ओबीसी का नॉन क्रीमी लेयर बता करके ये आरक्षण का फायदा उठाई। दूसरा, अपने आप को दृष्टिबाधित बता करके ये फायदा उठाई। पहला देखते हैं क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर है क्या। तो देखो, भारत सरकार जो है ना, ये जब आरक्षण डिसाइड की हुई है तो उसमें ओबीसी में दो लेयर डिसाइड की हुई है। ओबीसी में एक नॉन क्रीमी लेयर, एक क्रीमी लेयर। क्रीमी लेयर वो होंगे जिनकी 8 लाख से अधिक होगी। सीधा भाषा में समझो तो वो अमीर घराने के हैं, उनको आरक्षण की उतना जरूरत नहीं है। उससे नीचे के जो प्रॉपर्टी वाले होंगे तो उनको नॉन क्रीमी लेयर में रखा गया है और केवल ऐसे ओबीसी वालों को ही आरक्षण मिलता है। तो इन्होंने अपने आप को बताया कि ये नॉन क्रीमी लेयर की ओबीसी कैंडिडेट हैं और इस प्रकार से इन्हें ओबीसी का आरक्षण मिला। लेकिन आप जैसा कि जानते हो 20 से 22 करोड़ के आसपास इनकी संपत्ति खुद की है, तो जहां लाख की बात हो रही है इनके पास तो करोड़ों में संपत्ति है। 27% आरक्षण ओबीसी कैंडिडेट्स को मिलता है जो नॉन क्रीमी लेयर के होते हैं उनको। अभी आपने देखा कि बिहार में एक बार विवाद उठा था जब 50% पर हाई कोर्ट ने, पटना हाई कोर्ट ने ला करके आरक्षण कर दिया था, क्योंकि वहां पर अधिकतम 65% तक कर दिया गया था आरक्षण वहां की सरकार के द्वारा। लेकिन मैक्सिमम सुप्रीम कोर्ट का नियम यह है कि 50% तक ही आरक्षण दिया जा सकता है अलग अलग कैटेगरीज का सबका मिला करके। हाँ, इसमें संविधान संशोधन के तहत दस परसेंट, दस परसेंट ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए भी जोड़ दिया गया है 103वें संविधान संशोधन में। तो ये इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए 10% एक्स्ट्रा इसके बाद होता है, लेकिन ये मैक्सिमम आरक्षण का, आरक्षण का क्राइटेरिया है। अब इनमें से 27% आरक्षण ओबीसी कैंडिडेट्स को मिलता है, ये OBC candidate non creamy layer को, लेकिन ये क्रीमी लेयर में होने के बावजूद नॉन क्रीमी लेयर का ये फायदा उठाई। इनके पिता के पास संपत्ति 40 करोड़, इनकी संपत्ति 20 से 22 करोड़। अब देखो दूसरा चीज, दूसरा फायदा ये कैसे उठाई, इन्होंने अपने आप को बताया कि ये दृष्टिबाधित हैं। दृष्टिबाधित मतलब देखने में असमर्थ हैं। तो आप देखे भी होंगे जब भी एग्जाम देने जाते होगे उसमें दिया गया रहता है, अगर नॉर्मल टाइम मान लीजिए किसी क्वेश्चन पेपर का 1 घंटे का है तो दृष्टिबाधितों के लिए 1 घंटे 20 मिनट या 1 घंटे 40 मिनट का रहता है। टाइमिंग में भी उनको ज़्यादा दिया जाता है, ये सोचकर कि उनको क्वेश्चन थोड़ा सा पढ़ने में दिक्कत आती होगी, उनको अतिरिक्त समय दिया जाए। इसके अलावा उनको, उनका अलग से कटाव बनता है, उनको उसमें भी छूट मिलती है। तो ये दो फायदा उठा करके, एक नॉन क्रीमी लेयर, एक दृष्टिबाधित, ये बता करके ये 821 रैंक होने के बावजूद ये IAS का पद पा गई। और उसके बाद एटीट्यूड तो इनका देखो कि ज्वाइनिंग से पहले ही जो सीनियर हैं उनको ये डांट फटकार रही हैं और अपना ऑडी से जा रही हैं।
वीवीआईपी नंबर मांग रही हैं, ऊपर नीली बत्ती चाहिए और इसके अलावा वहां पहुंचने से पहले इनको आवास चाहिए, केबिन चाहिए, एक्स्ट्रा कर्मचारी चाहिए, ये सब पूरा वो चाहिए। क्यों? क्योंकि पापा हमारे विधायक हैं, सांसदी का चुनाव लड़े थे, ठीक है, तो ये वाली बात है। तो इसको लेकर के अब ये विवादों में है, अब इन पर जांच वगैरह तो चल ही रही है, अब विवाद में आ गई हैं तो इन पर एक कमेटी भी बैठाई गई, वो भी अपना जांच रिपोर्ट सौंपेगी और बाकी विवाद चलता रहेगा। जो भी आगे news आएगी वो मैं आपको अपडेट करूंगा। फिलहाल आप अगर किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और अगर आप हाफ ईयरली करंट अफेयर की तलाश में हैं जनवरी से जून 2024 की, तो आपके लिए 2100 प्लस क्वेश्चंस का डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ ये ई बुक तैयार किया गया है। इंग्लिश में भी अवेलेबल है, हिंदी में भी अवेलेबल है, जो भी सुटेबल पड़े आप ले सकते हो। ऑल स्टेट का मैप इस बार ऐड किया गया है सभी राज्यों का स्टैटिक जीके के साथ, तो ये एक अच्छा चीज है और इस बार आप लोग की डिमांड पर ऐड किया गया है। स्टैटिक जीके भी है, राज्यों स्पेशल करंट अफेयर तो आपका पूरा है ही, चैप्टर वाइज डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ होता है, तो हर एक चैप्टर आपको मिल जाएगा। खेल, खिलाड़ी, पुरस्कार, सम्मान, राष्ट्रीय घटना, अंतर्राष्ट्रीय, बैंकिंग, अर्थव्यवस्था, मतलब सब चीज आपको मिल जाएगा chapter by chapter category wise करके। ऐसे ही हर एक महीने की भी आती है, महीने की भी ले सकते हो। ये सभी बुक आप लोगे कहाँ से? इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप करना है seven two three five nine three nine four six seven. WhatsApp करोगे आप तो यहाँ पर आपको क्यूआर कोड या फिर पेमेंट का मेथड बताया जाएगा, उस पर मात्र 99 रेट्स पे करके आप ले सकते हो ये सिक्स मंथ की ई बुक। वैसे एक महीने की ई बुक हमारी बीस रुपए में आती है, तो छः महीने की एक सौ बीस हुआ, लेकिन छः महीने की ये ई बुक एक साथ लेते हो तो निन्यानवे रुपए में आपको मिल रही है। तो ये ई बुक आप ले सकते हो और अपनी पढ़ाई बढ़ा सकते हो। आगे सामान्य विज्ञान की भी ई बुक है अवेलेबल और रेलवे स्पेशल के लिए, तो रेलवे स्पेशल अगर एग्जाम की तैयारी करते हो तो ये ई बुक आप ले सकते हो। Thank you so much, मिलेंगे अगले किसी टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।